चलिए चेक माइक, ठीक है। चलो आज एक new chapter non profit organisation. सबसे पहले हम समझेंगे अबाउट चैप्टर क्या है सर ये non-profit organization, इसमें से क्वेश्चन कितने नंबर का आएगा। तो सर इसमें सवाल जो पूछे जाएंगे ना वो 15 मार्क्स के आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। डिपेंड ऑन क्वेश्चन पेपर कितने का डिज़ाइन होता है। अगर क्वेश्चन पेपर 55 का डिज़ाइन हुआ तो 11 का आएगा, यानी 5 क्वेश्चन है ना तो 5 क्वेश्चंस को आप पूरे नंबर से डिवाइड कर दो, उतने उतने नंबर का क्वेश्चन बनने वाला है। तो अगर 100 का पेपर आता है तो 25 का हो जाता है, ये 20 नंबर का। 75 का पेपर आता है तो 15 का हो जाता है। बाकी मैक्सिमम चांस है कि 15 का रहता है, फिर 75 का एग्जाम होता है। इसमें क्या क्या टॉपिक सीखेंगे हम सर, अभी हम समझेंगे एन प्रॉफिट क्या होता है। इसमें पहले टॉपिक क्या क्या सीखेंगे। एक सीखेंगे हम स्टॉक कंज्यूम, स्टॉक कंज्यूम। एक सीखेंगे हम इसमें सब्सक्रिप्शन कैलकुलेशन, सब्सक्रिप्शन कैलकुलेशन। एक सीखेंगे हम fund based accounting, fund based accounting. और ऑल्दो आप सभी के पास ट्वेल्थ में भी था तो थोड़ा हेल्प मिलेगा ज़रूर इसमें आपको। इसके बाद सीखेंगे हम income and expenditure, income and expenditure. इसके बाद सीखेंगे हम income and expenditure and balance sheet. ये जितना भी टॉपिक मैंने अब तक लिखा है सारा ट्वेल्थ का टॉपिक है। अब आ जाते हैं एडवांस क्वेश्चन पे। इसके बाद हम सीखने वाले हैं रिसिप्ट एंड पेमेंट।
receipt and payment. इसके बाद हम सीखेंगे opening receipt and payment and balance sheet, receipt and payment and balance sheet, receipt and payment balance sheet. इसके बाद सीखेंगे सर, इसके बाद सीखेंगे opening balance sheet and closing balance sheets, closing balance sheet and closing balance sheet. तो सर ये टॉपिक्स हैं हमारे जिसको हमें एक एक करके कवर करना है। चैप्टर का नाम है non-profit organisation. सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सर ये चैप्टर का डिफरेंस क्या है। देखिए हमारे जो बिजनेस होते हैं वो दो तरीके के बिजनेस होते हैं। एक बिजनेस होता है अपनी भलाई के लिए। सर अपनी भलाई के लिए मतलब यानी जो भी प्रॉफिट कमाएंगे, जो भी प्रॉफिट कमाएंगे वो सारा प्रॉफिट मेरा होगा और किसी का नहीं, मतलब हम इस प्रॉफिट को बांट लेंगे। इसका मतलब सर हमें इसमें मेन ऑब्जेक्टिव, मेन ऑब्जेक्टिव रहेगा हमारा प्रॉफिट को अर्न करना, जो कि हमने फाइनल अकाउंट वाले चैप्टर में देखा है। मेन ऑब्जेक्टिव रहेगा अर्न करना, जो कि हमने फाइनल अकाउंट वाले चैप्टर में देखा है। इसके बाद सर एक मुद्दा रहता है हमारा, दूसरा एक बिजनेस होता है। वो जो बिजनेस होगा इसका मेन ऑब्जेक्टिव होगा लोगों की भलाई करना।
सर लोगों का भलाई करने से मतलब अपनी भलाई तो आप किसी भी तरीके का बिजनेस कर लो, स्कूल खोल लो, फैक्ट्री खोल लो, हॉस्पिटल खोल लो, इसके बाद आप क्लॉथ का बिजनेस खोल लो। अगर आपका ऑब्जेक्टिव है ना इन सब बिजनेस से हम प्रॉफिट कमाएंगे, प्रॉफिट कमाना अगर आपका उद्देश्य है तो सर यहां पे आपको बनाना पड़ता है number one trading and profit and loss account, number दो balance sheet. Sir balance sheet तो कोई प्रॉफिट लॉस नहीं बताता, बैलेंस शीट क्या बताता है बताओ? बैलेंस शीट बताता है एसेट्स लाइबिलिटी। तो व्यापार किसी तरीके का भी हो ये तो चाहिए ही चाहिए, सेम बदल ये जाएगा। अगर आपका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना है तो आपको प्रॉफिट एंड लॉस बनाना पड़ेगा। अगर आपका उद्देश्य लोगों की भलाई करना है तो बस आपको हिसाब किताब रखना पड़ेगा, और हिसाब किताब रखने के लिए आपको बनाना पड़ता है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, क्योंकि आपका उद्देश्य प्रॉफिट कमाना ही नहीं है तो आपको बनाना पड़ेगा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट कि कितना पैसा इनकम हुआ और कितना खर्चा हुआ। सर इसमें इनकम भी बड़ा यूनिक होता है, इनकम ज़्यादा से ज़्यादा क्योंकि हम लोगों की भलाई कर रहे हैं, तो लोगों की भलाई करने का मतलब मुफ्त में नहीं देना, लोगों की भलाई करना मतलब सब कुछ एकदम दान नहीं दे देना, लोगों की भलाई करना का मतलब कि मैं रोटी पानी खाना छोड़ नहीं दूंगा। इसका मतलब है सर यहां पे भी आपका होगा स्कूल, यहां पे भी होगा हॉस्पिटल, यहां पे भी होगा आपका स्पोर्ट्स क्लब, यहां पे भी होगा आपका हॉस्पिटल हो गया, स्कूल हो गया, और क्या हो सकता है धर्मशाला, जिसे हम बोलते हैं धर्मशाला को धर्मशाला ही तो बोलते हैं शायद ना। धर्मशाला का क्या होता है, वहां खाना पीना खिलाते हैं सभी को। यहाँ पे हो सकता है स्पोर्ट्स क्लब के बाद स्कूल हो गया, हॉस्पिटल हो गया, और क्या जरूरी है लोगों के लिए। यहाँ पे हो सकता है मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, जो लोगों के लिए जरूरी है। तो सर यहाँ पे इनका उद्देश्य ये होगा कि यही सारे बिजनेस करेंगे ये, लेकिन इनका जो इनकम होगा ना कुछ बेच करके नहीं आएगा। बेसिकली इनका इनकम का सोर्स होगा सरकार, यानी हम सरकार के पास जाएंगे और रिक्वेस्ट करेंगे सर हम बच्चों को फ्री में पढ़ा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हम इंडिया को डेवलप कर रहे हैं, तो हमें आप दीजिए चंदा। हम बड़े-बड़े करोड़पति के पास जाएंगे, बड़े-बड़े बिजनेसमैन के पास जाएंगे, भैया हम जो है बच्चों की भलाई की काम कर रहे हैं, लोगों को हॉस्पिटल में मुफ्त इलाज करवा रहे हैं, तो हमें चाहिए पैसा। तो अब दो ही काम हो सकता है, अगर मैं मुफ्त, मैं अगर इलाज करूं और लोगों से अगर मैं पैसे ले जाऊं तब तो मैं इस कैटेगरी में आ गया। पैसे लेने का मतलब है कि मैं एकदम जितना खर्चा हो रहा है उतना लोगों से वसूल लूं, तब तो मैं आ गया इस कैटेगरी में, प्रॉफिट कमाने लग गया। दूसरा हो गया कि खर्चा सौ हो रहा है, लोगों से एक नॉमिनल से पांच सात रुपए ले लिया जाए, एक रजिस्ट्रेशन फीस, तो पिचानवे रुपए का तो उसको बेनिफिट दे ही रहे हैं ना, तो वो अगर काम कर रहे हैं तो हम इस कैटेगरी में आ जाएंगे। तो यहां पे जो इनकम का मेन, मेन सोर्स होता है वो होता है डोनेशन, जिसको हम सब्सक्रिप्शन भी बोल देते हैं, और इसके खर्चे और इसके खर्चे एकदम समान होते हैं। सैलरी यहां पे भी स्टाफ को जाएगा, सैलरी यहां पे भी स्टाफ को जाएगा, बिजली का बिल इस वाले भी कैटेगरी में आएगा, बिजली का बिल भी इसमें आएगा, तो यानी खर्चे तो बिल्कुल होंगे सेम, बट सर इनकम में फर्क आ जाता है। यहां चंदे के तौर पे चलता है और यहां पे इनकम क्या होगा सर, यहां पे इनकम होता है हमारा सेल्स। यहां पे क्या इनकम होता है हमारा सेल्स, जैसा कि हमने करा भी है। तो ये फर्क है हमारा profit organisation, non profit organisation. Sir non profit organisation को सरकार जब आप कुछ काम करते हो ना तो साथ के साथ बहुत सारे प्रिविलेजेस भी देती है। प्रिविलेजेस मतलब फायदे भी पहुंचाती है। जैसे एक तो डोनेशन तो दे ही रही है, साथ के साथ वहां पे अथॉरिटी दे देते हैं कि आप सर्टिफिकेट भी दो, आप अपनी कंपनी को प्रमोट करो, और जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनी है उन सभी के ऊपर सरकार ने रिस्ट्रिक्शन लगा रखी है कि अगर ऐसी कोई भी कंपनी आपसे चंदा मांगने आए तो उनको चंदा दो, और उनके ऊपर प्रोविजन भी लगा दिया कि आपको चंदा देना ही पड़ेगा। तो इसका मतलब सर non profit organisation का अगर मैं एग्जांपल लूं तो sir school, hospital, sports club, धर्मशाला, मंदिर, ये सारे non profit organisation है। तो इस नाम का वैसे इसी चीज के लिए ज्यादा से ज्यादा यूज होता है। वैसे हालांकि देखा जाए तो ये प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन भी होते हैं। आप स्पोर्ट्स क्लब में चले जाओ, प्राइवेट भी ऐसे हैं जहाँ पे क्रिकेट वगैरह खिलाते हैं, प्राइवेट एकेडमी है। हॉस्पिटल तो आपको पता ही है, ढेरों हॉस्पिटल है जो कि प्राइवेट है, जहाँ पे आपको जितने पैसे लगेंगे उससे ज़्यादा ही लेंगे, कम तो नहीं लेंगे।
कुछ एक हॉस्पिटल ऐसे हैं जिसपे बहुत नाम मात्र का लिया जाता है। मैं सरकारी हॉस्पिटल और सरकारी स्कूल की बात नहीं कर रहा, वो तो फ्री है बिल्कुल। मैं उसकी बात कर रहा हूं जैसे कि मैं सोच रहा हूं कि मैं एक हॉस्पिटल खोल लूं और उस हॉस्पिटल में लोगों का इलाज किया जाए। तो आप जब जाओगे ना तो हर एरिया में होता है ऐसा कोई ना कोई हॉस्पिटल जहां पे लोग जाते हैं, वहां पे पर्ची कटती है। पर्ची कितने की? मामूली सा दस रुपए पंद्रह रुपए का। वहां पे चेकअप पूरा फ्री किया जाता है, लेकिन दवाई आपको जो लिखेंगे वो बाहर से लेनी ही लेनी पड़ती है। लगभग ऐसा मैंने देखा है। सरकारी में तो चेकअप भी फ्री, पर्ची भी फ्री और दवाई भी फ्री, पर ये दवाई अफोर्ड नहीं कर पाते तो बोलते हैं भैया डॉक्टर हमने रख रखा है इसी तरीके से। कई बार आपने देखा होगा कई पार्क वगैरह में ब्लड प्रेशर वगैरह फ्री में चेक कर रहे होते हैं, पार्क वगैरह में शुगर फ्री में चेक कर रहे होते हैं, पार्क वगैरह में आप देखोगे तो आंखों का जो चश्मा वगैरह स्पेक्स वगैरह फ्री में है, ब्लड डोनेशन वो फ्री में अरेंजमेंट कर रहे होते हैं। तो हमारा non-profit organisation के अंदर सर जब होगा तो हम इसमें क्या कुछ भी नहीं निकालेंगे, निकलेगा। इसमें जब कभी भी हमारा खर्चा मान लेते हैं, हमारा एक्सपेंस मान लेते हैं, एक्सपेंस हमारा सौ रुपए का है और सरकार ने डोनेशन चंदा जो आ गया, डोनेशन डोनेशन आ गया डेढ़ सौ रुपए का, तो इसका मतलब सर पचास रुपए बच गए, तो इसको क्या हम प्रॉफिट बोले? नहीं, इसे सरप्लस बोलेंगे। इसको क्या बोलेंगे हम? प्रॉफिट अगर बोल दिया तो है, हालांकि प्रॉफिट ही है, ठीक है ना, लेकिन हम एक वर्ड चेंज कर देंगे ताकि पता चल जाए कि भैया ये जो है ये हमारा non-profit organisation से आया हुआ है। अब ऐसा भी हो सकता है, इसको हम सरप्लस भी बोलेंगे और ऐसे भी बोल सकते हैं इनकम ओवर एक्सपेंडिचर, यानी इनकम ज्यादा है किससे? एक्सपेंडिचर से। दूसरा ये भी पॉसिबिलिटी है कि आपका खर्चा अस्सी रुपए है और डोनेशन आपका मान लेते हैं सत्तर रुपए है, तब तो सर दस रुपए का लॉस हो गया। तो इसको लॉस ना बोल के इसको बोलेंगे डेफिसिट, इसको बोलेंगे डेफिसिट, या फिर दूसरा क्या बोलेंगे, एक्सपेंस ओवर इनकम। समझ में आई बात? यानी सर यहां पे हम पी एंड एल के बजाय क्या कौन सा अकाउंट प्रिपेयर करेंगे, इनकम और एक्सपेंडिचर, और यहां पी एंड एल होता। तो ये वाला पोर्शन तो हम सीख ही चुके हैं। इसके बाद ये देखेंगे तो बहुत मुश्किल चैप्टर नहीं है, सिंपल चैप्टर है, लेकिन आप सिंप्लिसिटी और प्रैक्टिस के पॉइंट से ले हुए, क्योंकि यहाँ पे इनकम एंड एक्सपेंडिचर बनना होता है, वो पी एंड एल है, तो फर्क कुछ नहीं है, खर्चा इनकम वैसे ही डालोगे, डेबिट में खर्चे और क्रेडिट में इनकम, बात वही रह जाएगी। अब इसके बाद यहाँ बैलेंस शीट भी बनना होता है, तो सर बैलेंस शीट हर जगह एक ही जैसा होता है, चाहे आप इसकी बैलेंस शीट बना लो, एसेट्स में एसेट्स और लाइबिलिटी में लाइबिलिटी, यहां भी कैपिटल होगा, यहां भी कैपिटल होगा, क्योंकि बिना कैपिटल के तो बिजनेस स्टार्ट ही नहीं होगा ना। यहां भी कैपिटल के अंदर प्रॉफिट जुड़ जाता था, यहां भी कैपिटल के अंदर प्रॉफिट ना जुड़ के क्या जुड़ेगा, सरप्लस जुड़ जाएगा।
यहाँ पे कैपिटल में लॉस माइनस हो जाता था, यहाँ पे कैपिटल में क्या माइनस हो जाएगा, डेफिसिट माइनस हो जाएगा, बस इतना फर्क है। तो सर इसका मतलब यहाँ ज्यादा फर्क नहीं है हमारा, तो बिल्कुल सिंपल चैप्टर मान के करें, बिल्कुल हाँ बिल्कुल सिंपल चैप्टर मान के करना है आपको। हमने से बोला कि इस चैप्टर को सीखने के लिए, यानी मेन अगर मैं बोलूँ ना तो मेन यहाँ पे यही है, ये तीन टॉपिक। अगर ये तीन टॉपिक सीख जाते हैं चैप्टर खत्म हो जाता है। लेकिन इस तीन टॉपिक के अंदर कुछ पॉइंट्स ऐसे ऐसे आते हैं जिसको हमें एक अलग से टॉपिक बना के सीख लेना चाहिए ताकि वहाँ दिक्कत ना हो। जैसे स्टॉक कंज्यूम करना, क्योंकि मैंने बोला कि आपका जितने भी आपके एनजीओ होंगे वो कौन होंगे, स्कूल होंगे, हॉस्पिटल होंगे, आपका चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन होंगे। तो हॉस्पिटल या स्कूल की हम बात करें तो स्कूल के अंदर स्टॉक का मेंटेन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि बुक्स है, ड्रेसेस है जो बच्चों को फ्री में हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उनका स्टॉक को मेंटेन करना। ऐसे हॉस्पिटल में देखा जाए तो किट वगैरह हो गया, या फिर हम मान के चले कुछ मेडिसिन भी फ्री दी जाती है, तो उसको भी मैनेज करना बहुत जरूरी है। स्पोर्ट्स क्लब में देखा जाए तो वहां पे क्या होता है, आपका फुटबॉल हो गया, बैट बॉल हो गया, उनके जो स्पोर्ट्स के मटेरियल है तो उसको मैनेज करना जरूरी है। तो हमें एक सीखना है स्टॉक कंज्यूम। कई बार सवाल इस इंडिविजुअल टॉपिक पे भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, और खासकर बारहवीं में तो इसमें से क्वेश्चन आता ही आता था, एक क्वेश्चन, सिंपल सी बात थी आपका। तो हम पहले एक एक करके खत्म करेंगे। आज हम करेंगे स्टॉक कंज्यूम, फिर सब्सक्रिप्शन। अगर ये दोनों पार्ट खत्म हो जाता है फिर तो रफ्तार में आ जाता है ये चैप्टर। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं स्टॉक कंज्यूम। होता क्या है stock consume? Stock consume, stock consume का मतलब है बेसिकली, सर मान लो स्टॉक का मतलब क्या है, मैं खर्चे के लिए बड़े सारे सामान ले आता हूं, मान लेते हैं मैं मार्कर का दस पैकेट लेके आता हूं खर्च करने के लिए, लिखने के लिए, तो उस स्टॉक को मैनेज करना, उस दस में से छह अगर यूज कर लिए तो चार मेरा क्लोजिंग स्टॉक हो गया। यानी ये वो वाला स्टॉक नहीं है जो कि सेल्स करते थे तो उसमें से बचता था, क्योंकि यहां तो सेल्स ही नहीं है, तो स्टॉक किस बात का, ये खर्चे का स्टॉक है। सर समझ में नहीं आया ये खर्चे का स्टॉक कैसे है, ये कौन सा स्टॉक है सर? ये ये वाला स्टॉक होगा हमारा खर्चे का। मान लेते हैं मैं मेडिसिन फ्री देता हूं, तो मेडिसिन बेच तो नहीं रहा, मेडिसिन फ्री देता हूं। मैंने क्या करा, पीसीएम, पैरासेटामोल, पीसीएम, पीसीएम के मैंने सौ टैबलेट लाए, जिसमें से मैंने मरीजों को पचास या चालीस दे दिए, चालीस दे दिए, तो बचे कितने मेरे पास? तो इसका रिकॉर्ड रखना पड़ेगा हमें। तो ये हमारा क्लोजिंग स्टॉक है।
लेकिन क्लोजिंग स्टॉक किसका? आपका मेडिसिन का। ऐसे हो सकता है सेम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मेरे पास स्टेशनरी भी यूज होता है। स्टेशनरी मेरे पास पहले दो हजार रुपए का था, जिसमें से अब मैंने तीन सौ रुपए का खर्च कर दिया तो बचा सत्रह सौ का। तो ये भी क्या है, स्टॉक है। तो एक ही ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे स्टॉक हो सकते हैं। तो सबसे पहले कई बच्चे कोऑर्डिनेट कर नहीं पाते, उस स्टॉक को मत समझिएगा। तो यहाँ पे देखा जाए तो सर यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक भी होगा, और जो यूज कर लेते हैं ना, यूज जितना पार्ट यूज कर लिया दैट इज कॉल्ड कंज्यूम, उसे क्या बोलते हैं, कंज्यूम। और जितना पार्ट कंज्यूम होगा वही तो खर्चे में दिखाओगे आप। मैं दस मार्कर खरीद के ले आया, यूज ही नहीं किया तो पी एंड एल के डेबिट में नहीं दिखा सकता, उसे एसेट्स में दिखाऊंगा क्योंकि यूज नहीं हुआ। उसमें से दो मार्कर अगर मैंने इस्तेमाल किया तो दो ही मार्कर खर्चे किए, उसी को पी एंड एल के डेबिट में दिखाऊंगा मैं। समझ रहे हो बात? यानी जितना खर्चा होगा वो दिखाएंगे। तो इसका सीखने का पर्पस क्या है कि आप कितना यूज कर रहे हो ये पता कर लो, सो दैट इससे आपको क्लियरिटी मिल जाए कि कितना पार्ट हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाएगा। समझे? तो सर यहां पे ना दो तरीके के सवाल बन जाते हैं, एक सिंपल और एक थोड़ा सा डिफिकल्ट कह लो, एक सिंपल और एक थोड़ा सा डिफिकल्ट कह लो। एक है सिंपल और डिफिकल्ट कुछ भी नहीं है। देखो मैं तो सिंपल सी बात जानता हूं, आप अगर किसी चीज को करने की सोच लो तो वो ऐसा है ही नहीं कि होगा नहीं। कुछ भी चीज हो, कुछ भी, एनीथिंग, मतलब जो आपके बस में है। पढ़ना तो आपके बस में ही है। अगर आप सोच लेते हो कि भैया ये तो हम करके ही छोड़ेंगे, इस सवाल को कर लेंगे, तो कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दस बार प्रैक्टिस करोगे, बारह बार, ऐसा कुछ नहीं सोचना है जो कि नहीं हो सकता। चलिए सर, और ज्यादातर बच्चों के माइंड में ना एक परसेप्शन बना हुआ है कि सर ये चैप्टर मुश्किल है। मैं सच्चाई बताऊं ना तो जैसे जैसे आपकी एज बढ़ता है तो आपका माइंड भी बिल्डअप होता है। आपका क्या, दुनिया में हर एक इंसान का माइंड बिल्डअप होता है, और उसे उस टाइम पे कुछ भी करा दिया जाए कुछ भी कर लेगा। स्टॉक अकाउंट, सर स्टॉक अकाउंट का मतलब सबसे पहले तो समझो ये स्टॉक हमारे बिजनेस के लिए क्या है सर। सर ये स्टॉक जो है ना वो बिजनेस के लिए एसेट है। ये क्या है? एसेट्स है। इसको रट्टा बिल्कुल भी नहीं मारना, आपने समझना है। अब एसेट्स है तो एसेट्स है तो डेबिट हर किसी का अकाउंट का वैसे इधर ही रहता है, लेकिन मैं अगर पूछूं ना तो इधर बैलेंस बीडी की शुरुआत होगी। कभी भी लाइबिलिटी होगा ना तो लाइबिलिटी का बैलेंस बीडी का शुरुआत हमेशा कहां से करते हैं, और एसेट से तो कहां से। एक तो ये बात क्लियर होना चाहिए। दूसरा, जिधर बैलेंस बीडी होता है ना उस साइड से हमेशा वो बढ़ जाता है, और जिधर बैलेंस सीडी आता है उस साइड घट जाता है, यानी अपोजिट साइड घट जाता है। तो अगर मैं स्टार्टिंग का बैलेंस बोलूं तो मैं यहां पे बोलूंगा sir to balance BD, to balance BD. और अगर मैं बोलूं स्टॉक बढ़ेगा कब, बढ़ने के दो ही रीजन है। आप स्टॉक का मतलब मेरे पास मान लेते हैं पीसीएम, मैंने पैरासेटामोल का एग्जांपल लिया, सेरिडोन एग्जांपल लिया दवाई का, तो मेरे पास स्टॉक में पड़ा था स्टार्टिंग में, ओपनिंग में, ये बढ़ेगा कैसे, खरीद के लाता जाऊंगा और बढ़ता जाएगा, है ना। तो अब अगर मैं कोई भी स्टॉक खरीदूंगा तो आप दिमाग लगाइए टू में लिखना चाहिए या बाय में लिखना चाहिए, टू में लिखना चाहिए। तो टू आपका या तो आप कैश में परचेज करोगे उसको, है ना, या फिर क्रेडिट में खरीद खरीदोगे। टू में या तो कैश में खरीदोगे या फिर क्रेडिट में खरीदोगे। अब बैलेंस सीडी इसका यहां आएगा, ये आप सभी जानते हो, नहीं जानते तो आपको पता होना चाहिए जिधर बीडी होता है उसके अपोजिट साइड में बैलेंस क्या होता है, सीडी। सर अब बाय साइड में अगर कुछ भी लिखूं तो उसका मतलब तो एक ही होगा ना, आप उसको कम कर रहे हो। तो जैसे आप स्टॉक को यूज करोगे तो कम ही होगा, तो बाय साइड में निकलेगा हमारा स्टॉक कंज्यूम। और बाय साइड में अगर कोई स्टॉक मान लेते हैं लॉस हो गया, मान लेते हैं आपके पास आप 10 टैबलेट लेके आ रहे थे, दो टैबलेट रास्ते में गिर गए, तो लॉस इन ट्रांजिट हो गया, तो स्टॉक तो कम ही हुआ ना। तो बाय साइड में दो ही आएगा, या तो लॉस हो जाए, लॉस का मतलब स्टॉक आपका रहा नहीं, और या फिर आपने क्या कर लिया, कंज्यूम। एक और है, आपने किसी को बेच दिया, ऐसा भी पॉसिबल है कि आप बेच सकते हो बाय सेल। तो अगर आप स्टॉक को सेल कर दोगे तब भी बाय साइड में आएगा। आप यहां पे ये मत समझना कि इतना सारा फॉर्मेट याद करना है, सिंपल सा लॉजिक है। अगर मैं पूछूं आपसे सिंपली कि हम सेल करेंगे तो हमारा स्टॉक घट जाएगा या बढ़ जाएगा, तो आप सिंपल सा जवाब दोगे सर घट जाएगा, और उसे बाय साइड में लिख दो।
इसी को करने का एक और तरीका है, हम क्या करते हैं इसी को हम कर लेते हैं इसे स्टेटमेंट फॉर्मेट में। स्टेटमेंट फॉर्मेट में कैसे, यानी माइनस प्लस करके, बड़ी सिंपल सी बात है। स्टेटमेंट फॉर्मेट में भी इसको कर लेते हैं हम। कैसे करेंगे सर स्टेटमेंट फॉर्मेट में? सबसे पहले आप लिखोगे ओपनिंग स्टॉक, ये थोड़ा उल्टा करते हैं बुक वाले, वैसे ही कर देते हैं। क्लोजिंग स्टॉक, नहीं तो ओपनिंग ले लेते हैं। ओपनिंग स्टॉक, इसमें ऐड कर देते हैं परचेज, इसमें माइनस कर देते हैं क्लोजिंग स्टॉक, तो हमारा आ जाता है कंज्यूम। कुछ बच्चे बोलते हैं सर हम तो ऐसे भी कर सकते हैं, बिल्कुल सही बात है, किया जा सकता है ऐसे, लेकिन आप मेरे से पूछोगे ना सर फर्क क्या है, आप ध्यान से देखो, इधर वाली चीजों को ऊपर ऐड कर दिया और इधर वाली चीजों को मैंने माइनस कर दिया। बात तो वही है कि अकाउंट से निकाल के हमने एक स्टेटमेंट फॉर्मेट में बना लिया। समझे बात आप? यानी सर इसका एग्जाम्पल अभी देख लेंगे, पहले फॉर्मेट में किसी को कोई दिक्कत, फॉर्मेट समझ में आ रहा है? इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं सर, आपके हालाँकि किताब में भी एग्जाम्पल है, तो एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैंने कहा opening stock of stationery पांच हजार, closing stock of stationery चार हजार, purchase ten thousand, find stock, consume बोल देगा या फाइंड कितना हमारा स्टॉक इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाएगा ये भी बोल देगा, क्योंकि इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्या जाता है, कंज्यूम ही जाता है। या तो आपको कंज्यूम बोल देगा या बोल देगा कितना स्टॉक इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाएगा, ये बताइए। दो ही चीज पूछी जा सकती है। चलिए सर इस सवाल को हम दोनों फॉर्मेट से, क्या मैं बस एक फॉर्मेट से कर देता हूं, जो अकाउंट वाला फॉर्मेट है इससे कर देते हैं। बड़ा छोटा सा सवाल, चलिए आप सभी को पता है टू बैलेंस बीडी अभी अभी सीखा है, टू बैलेंस बीडी इधर आ जाएगा। और बैलेंस बीडी में देखा जाए तो मैंने कितना लिखा है, और सबसे पहले लिख लेंगे बाय बैलेंस सीडी, यानी इस सवाल को करने के लिए बैलेंस बीडी ढूंढ लो और बैलेंस सीडी ढूंढ लो, पहले ही लिख लो इसको जाके। अब इसमें परचेज है तो आप दिमाग लगाओ परचेज किधर आएगा, टू में आएगा परचेज। तो परचेज कितने का है, दस हजार का। नाउ टोटलिंग का प्रोसेस करिए, ये आ गया पंद्रह हजार और यही टोटल इधर आ जाएगा पंद्रह हजार, और बाय साइड में आ जाएगा स्टॉक कंज्यूम, और इसकी जगह पे आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर भी लिख सकते हो, इनकम एंड, क्योंकि ये जाना कहाँ है, वहीं जाना है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर। तो सर ये आ गया ग्यारह हजार, दैट्स इज आंसर डन। कई बार ये सवाल ना पांच नंबर का पूछा जाता है,
यही तो सबसे आसान है।
और बारहवीं क्लास में तो चार नंबर का या तीन नंबर का आना ही आना तय होता है ये सवाल, लेकिन इस बार तो हटा दिया सिलेबस में से। यहां तक किसी बच्चे को डाउट?
कंज्यूम होते हैं।
टैली देखो मैं वैसे करा दूंगा, बाकी टैली मेरा नहीं है, जो कॉलेज में है ना वो कॉलेज के अंदर। टैली कब से आपका मंडे है, आपका टेस्ट है ना ऑनलाइन, कब है मैं बता देता हूँ कैसा टेस्ट होगा, एक बार मैसेज दिखाओ मैं बता देता हूँ, किसी के पास आया मैसेज दिखाओ। यहां तक क्लियर है? कहता है your internal exam are going start twenty five two thousand will be online and question will be from MCQ multiple choice question. You have advice to visit student dashboard web SOL student login for confirmation subject date and time accordingly. चलिए चलो अभी बता देंगे एसओएल वाले बच्चों का कैसे रहेगा। इसके बाद हमारा जो दूसरा टॉपिक होता है ना, जहां हमें गिवन होता है, जब हमें स्टॉक भी गिवन होता है एंड क्रेडिटर भी गिवन होता है ऑफ स्टॉक, जब क्रेडिटर ऑफ स्टॉक गिवन होता है। चलिए दूसरे पॉइंट पे चल लेते हैं हम।
चलिए। हमने लिखा स्टॉक अकाउंट, और कई बार ऐसा होता है कि जो स्टॉक है ना हम खरीद भी लेते हैं उधार पे। तो अगला बनेगा हमारा sir stock creditor account, particular amount, amount, particular amount, amount. सबसे पहले स्टॉक अकाउंट की अगर मैं बात करूं तो सर स्टॉक अकाउंट तो वही है, ये तो सिंपल है। इधर क्या लिखना है, टू बैलेंस बीडी एसेट है, और इधर क्या लिखना है, बाय बैलेंस सीडी। और सर मैंने यहाँ क्रेडिटर लिखा है तो आपको पता होना चाहिए सर क्रेडिटर अगर आप बोल रहे हो तो ये क्या है हमारा, लाइबिलिटी है। ये क्या है हमारा, तो लाइबिलिटी का बैलेंस बीडी किधर होगा, by balance, by balance BD, समझ रहे हो। और इसका सीडी किधर होगा, to balance CD, to balance CD. यानी क्रेडिटर हमारा लाइबिलिटी है इसलिए बैलेंस बीडी इधर से और सीडी इधर से। अब क्रेडिटर घटने के क्या कारण हो सकते हैं, पहले क्रेडिटर बढ़ने के कारण बताऊं। क्रेडिटर बनता कैसे है, जैसे उधार माल खरीदोगे क्रेडिटर बन जाएगा। तो क्रेडिटर बढ़ने के रीजन बताऊं तो बाय साइड में आपका अगर आपने क्रेडिट में क्या करा, सामान परचेज कर लिया, और घटने का रीजन है अगर आपने क्रेडिटर को पेमेंट कर दिया, बैंक से आपने क्या करा, पेड कर दिया। तो सर अगर क्रेडिटर से बात हम समझे, अगर हम क्रेडिटर को तो इन डिटेल, तो क्रेडिटर में हमारा क्या कनेक्शन है, इस अकाउंट और इस अकाउंट का कनेक्शन है। क्यों है कनेक्शन सर, क्योंकि यहां पे हम लिखते हैं टू कैश में परचेज, तो ये इसका तो कोई कनेक्शन ही नहीं है इस अकाउंट में, तो आया नहीं। लेकिन एक शब्द और लिखते हैं यहां पे, क्या? क्रेडिट। और क्रेडिट परचेज पता है कहां से निकाला जा सकता है? तो पर्पस समझो ये अकाउंट क्यों बना रहे हैं। इस अकाउंट बनाने का only and only one purpose रहता है मेनली कि हमारा क्रेडिट परचेज पता चले। और यही क्रेडिट परचेज क्या करते हैं हम, यही सेम क्रेडिट परचेज जो यहां है वो यहां आ जाता है हमारा। हालांकि ये नीचे से ऊपर जाएगा, ठीक है, हालांकि ये नीचे से, यानी पहले ये निकलेगा और ये वाला उठा के यहां रख देंगे। समझ में आ रही है बात आपको? जैसे ही आपने क्रेडिट परचेज निकाला, क्रेडिट परचेज निकालने के बाद फाइनली आपका, फाइनली आपका यहां पे बाय साइड में फिर से जो हम निकालना चाहते थे, या तो मैं लिख देता हूं income and expenditure account, income and expenditure account ये आ जाए। तो ये तो बन गया सर। जब आपको स्टॉक ऑफ मटेरियल का, जब मटेरियल कह रहा हूं, जब स्टॉक स्टेशनरी मेडिसिन का गिवन हो, साथ के साथ उसका क्रेडिटर का भी बैलेंस गिवन हो, जैसे मैंने बोला स्टेशनरी का स्टॉक तो स्टेशनरी का क्रेडिटर, तब आपको ये दो अकाउंट बना के कर लेना चाहिए। ये अगर आपको साथ के साथ सारी चीजें दे रहा है, आपको कैश परचेज भी दे रहा है, क्रेडिट परचेज भी दे रहा है और क्रेडिटर ओपनिंग भी दे रहा है, क्रेडिटर क्लोजिंग भी दे रहा है, तो इसकी कोई वैल्यू नहीं बचती, क्योंकि हमारा मेन पर्पस निकालना। और ये अगर आपको पहले ही क्वेश्चन में दे दे एग्जामिनर, तो हम यहीं पे डाल के फटाफट से निकाल सकते हैं। एक और इसका एडवांस है आपका जहां पे प्रीपेड भी आ जाता है, तो उसको हम कल वाली क्लास के अंदर करेंगे प्रीपेड वाले टॉपिक को। तो सबसे पहले यहां तक कोई डाउट? इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको जो बुक में गिवन है वो इलस्ट्रेशन नंबर टू गिवन है, इलस्ट्रेशन नंबर टू गिवन है। सर टैली कब होगा? मंडे को प्रैक्टिकल है। टैली देखो आपको करना पड़ेगा, कोई भी आप वीडियोस वगैरह देख के कर सकते हो, क्योंकि बेसिकली टैली जो है बिना कंप्यूटर के बताना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इसके लिए लैब चाहिए जहां पे प्रॉपर बताया जा सके। दूसरा ऑप्शन ये बनता है कि सर मैं एक जैसे होता है ना कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके टैली का, और वहां बता दूं कि ये वाले बटन टैप करिए, यहां से ये होता है, ये वाला करिए, ये होता है, और एक सवाल करके दिखा दूं, तो मैं एक सवाल करके डाल दूंगा, कल ही डलवाता हूं एक क्वेश्चन करके मैं पूरा।
क्लियर यहाँ तक किसी बच्चे को कोई डाउट? क्लियर है? इसका एडवांस वाला भी देख ही ले क्या, एडवांस वाला। तो एडवांस वाले में है क्या? मेरे लिए तो बड़ा आसान है, ये बन गया एडवांस,
एक
ये लो बन गया एडवांस। यानी सर इसी को कॉपी कर दिया हमने, जी हाँ, बस फर्क इतना आएगा कि जो ये वाला अकाउंट बनाया ना हमने, सर कौन सा अकाउंट, ये वाला, इस अकाउंट का नाम बदल जाएगा और कुछ जानकारी और बदल जाएगी। या छोड़िए, मैं अभी एडवांस नहीं करा रहा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे, कोई फायदा नहीं है। यानी सर कल का एजेंडा रहेगा हमारा, कल का जो एजेंडा रहेगा एक सब्सक्रिप्शन करना और फंड बेस, मैं फंड बेस accounting कर दूँगा, जल्दी हो जाएगा। तो नंबर वन ये, फिर ये तीन टॉपिक जैसे खत्म होगा ना तो फिर चैप्टर थोड़ा सा पिकअप में आ जाएगा, ठीक है। तो आज हमने npo को स्टार्ट तो कर लिया और npo को काफी हद तक बेसिक बेसिक फंडामेंटल समझ लिया हमने कि भाई npo है क्या, क्या सीखेंगे। और मैं ये भी समझ सकता हूं कि आपको इतना तो पहले से पता होगा, बस थोड़ा सा रिमाइंड हुआ है आपका। तो अगली क्लास से थोड़ा हैवी हैवी, मेरे पास अभी क्योंकि क्वेश्चन स्लाइड पे नहीं लगा हुआ, ताकि मैं क्वेश्चन भी लगा लूँगा स्लाइड पे पहले से ऑलरेडी और आपको बड़े-बड़े क्वेश्चंस मैं करा पाऊं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।